To our channel. Haryana के दो ज़िलों में एक नई डीसी रेट भर्ती आ चुकी है, जिसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। एक ऐसी भर्ती प्रक्रिया है जिसमें आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, डायरेक्टली इंटरव्यू बेस पर आपका सिलेक्शन होना है। ठीक ठाक सैलरी आपको मिलने वाली है। दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो के माध्यम से हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि किन किन ज़िलों में वैकेंसीज़ हैं, किन किन पदों पर वैकेंसीज़ हैं, कितनी नंबर ऑफ पोस्ट है, क्या आपको सैलरी मिलेगी, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है। तो ये सारी चीज़ें एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल के कंटेंट को, चैनल के जो प्लेलिस्ट हमने बनाई हुई हैं उसको ज़रूर विजिट करें। कुछ ना कुछ बेनिफिशियल कंटेंट आपको यहाँ पर ज़रूर मिलेगा। तो आइए ज़्यादा समय न लेते हुए करते हैं आज का वीडियो शुरू। ये देखिए, ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। इसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि किन किन ज़िलों के अंदर वैकेंसीज हैं। तो इसमें एक कुरुक्षेत्र ज़िला है हरियाणा का और दूसरा है झज्जर। तो कुरुक्षेत्र और झज्जर दो ज़िलों में वैकेंसीज आई हुई हैं। जो पोस्ट का नाम है वो आप देख सकते हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसीज यहाँ पर निकली हुई हैं, जिसको सैलरी मिलेगी ग्यारह हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये पर मंथ। ये एक फ़िक्स सैलरी रहने वाली है क्योंकि डीसी रेट वैकेंसीज़ हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस वैकेंसीज़ हैं, इसलिए फ़िक्स सैलरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। इसमें से आपका थोड़ा बहुत एच आर ए वगैरह जो है वो कट जाएगा या कुछ जो फंड वगैरह है वो कट कट जाएगा और आपको दस हज़ार आठ सौ के करीब जो है वो सैलरी नेट इन हैंड इसमें मिलने वाली है। उसके बाद पियोन की वैकेंसीज़ हैं, दो वैकेंसीज़ यहाँ पर हैं, नौ हज़ार सात सौ सत्तर रुपये पर मंथ सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है। अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, उसमें जो है ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, और पियोन की जो वैकेंसीज है उसके लिए जो है टेंथ पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो फोर्टी ईयर्स जो है इसमें मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। फोर्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई इसमें कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कोई भी रिटन एग्ज़ाम नहीं होगा, डायरेक्टली इंटरव्यू बेस पर ये वैकेंसीज हैं। तो इसका इंटरव्यू जो होना सुनिश्चित हुआ है वो होगा तेरह अप्रैल 2022। तेरह अप्रैल 2022 को इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाएगा और तेरह अप्रैल 2022 ही इसकी लास्ट डेट है application form फिल करवाने की। इन द सेंस अगर हम बात करें तो 13 अप्रैल 2022 को आपको अपना application form साथ में उसके जो जो डॉक्यूमेंट्स इन्होंने मेंशन किए हुए हैं उनको अटैच करके साथ में एक आपका डिमांड ड्राफ्ट इसमें लगेगा, जिसमें फ़ीस जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है और S C S T category के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए टू फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे फ़ीस रहने वाली है। वो डिमांड ड्राफ्ट आपको बनवा कर उस फॉर्म के साथ अटैच करवा के डायरेक्टली जो है इंटरव्यू के लिए जाना होगा दिए गए एड्रेस पर। तो एड्रेस जो रहने वाला है वो आपका रहेगा, ये एक एन ई I L I T करके जो एक इंस्टीट्यूट है चंडीगढ़ के अंदर, National Institute of Electronics and Information Technology, जिसके माध्यम से इन वैकेंसीज़ को फिल किया जाना है। तो वो डिटेल भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ पर आपको इंटरव्यू के लिए जाना होगा। और इनकी जो टाइम पीरियड जो रहने वाला है इकतीस बारह दो हज़ार बाईस, यानी कि 2022 का जो एक साल है अभी हमारा, तो इसके लिए इन वैकेंसीज़ को फिल किया जाना है। फर्दर इसका जो टाइम पीरियड है उसको एक्सटेंड किया जा सकता है based on the performance of the candidate. तो आइए मैं बता देता हूँ, application form आपको दिखा देता हूँ, साथ में जो एड्रेस है, जिस एड्रेस पे आपको जाना है वो भी मैं बता देता हूँ। ये देखिए, ये इसका application form रहने वाला है। इस application form को आपको फिल करना है। यहाँ पे पासपोर्ट साइज लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ आपको लगाना है, बाकी जो डिटेल्स है उसको फिल करना है और यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट की डिटेल्स भी आपको इसमें फिल करनी है जो कि नीचे दिया गया है। इस application form का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस application form को फिल करके इसके साथ साथ जो डॉक्यूमेंट्स मेंशन किए गए हैं उसका भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ मिल जाएगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करके लेके जाने हैं, वो भी वहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो इस application form को डॉक्यूमेंट्स के साथ अटैच करके, डिमांड ड्राफ्ट के साथ अटैच करके आपको इंटरव्यू के लिए जाना होगा 13 अप्रैल 2022 को। अब हम वो एड्रेस देख लेते हैं कि क्या वो एड्रेस रहने वाला है। तो ये जो एडवर्टाइजमेंट के अंदर सबसे ऊपर जो एड्रेस दिया गया है, National Institute of Electronics and Information Technology, Birla Farms, Bada Phul, Rupnagar, Ropar, Punjab के अंदर ये जो है एड्रेस रहने वाला है। इसी एड्रेस पर आपको जो है इंटरव्यू के लिए जाना होगा। और बेसिक डिटेल्स अगर आपको जाननी है, इसके बारे में कुछ भी पूछना है, तो ये फ़ोन नंबर्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। इन फ़ोन नंबर्स पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी आप पूछ सकते हैं। I will try to answer your questions. तो आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।